हेलो फ्रेंड्स, और आज बात करने वाले हैं कि हम जब गाड़ी स्टार्ट करते हैं, बेसिकली जो नई गाड़ी है उनमें ज़्यादा फीचर है कि जब भी हम गाड़ी स्टार्ट करते हैं तो हमेशा हमें क्लच press करके ही गाड़ी स्टार्ट करनी पड़ती है। ऐसा क्यों होता है और कंपनी ने ये फीचर कह लीजिए या इसके बेनिफिट्स क्या हैं, ये ऐसा क्यों कंपनी ने प्रोवाइड किया है कि आपको क्लच दबा के ही इग्निशन में गाड़ी, फिर उसके बाद सेल्फ जब आप मारते हैं तो हमेशा क्लच दबा के ही क्यों स्टार्ट होगी। बेसिकली पुरानी गाड़ियों में कम आता था वैगनार और बाकी जो पुरानी गाड़ियाँ थी अल्टो जैसी, लेकिन आजकल जो नई गाड़ियाँ हैं उनमें बिना क्लच के आप गाड़ी को स्टार्ट नहीं कर सकते। तो इसके पीछे कारण जानेंगे वो क्या-क्या कारण है, और चलिए शुरू करते हैं इस टॉपिक को। तो गाइज इसमें सबसे पहला फीचर जो हमें कंपनी ने दिया होता है वो क्लच सेफ्टी स्विच जो हमें प्रोवाइड किया रहता है, क्लच के अंदर लगा रहता है, छोटा सा इक्विपमेंट होता है। उससे क्या होता है कि जब हम, जब भी हम गाड़ी स्टार्ट करते हैं तो हमेशा हमें क्लच से गाड़ी स्टार्ट करनी पड़ती है। उसके पीछे बहुत सारे कारण हैं, तो एक एक कारण को शुरू करते हैं। सबसे पहला जो कारण है वो है हमारा पार्किंग या कहीं भी अगर आपकी गाड़ी गियर में है और आपने गलती से सेल्फ मारा या कुछ भी मारा तो गाड़ी एकदम से झटके से आगे बढ़ सकती है और लोगों को ज़्यादातर पता नहीं रहता है मैंने गाड़ी गियर में रखी है या किस में रखी है। तो ऐसी सिचुएशन में क्या होता है कि जब भी आप सेल्फ मारेंगे और गाड़ी गियर में होगी तो आगे आने वाली गाड़ी को या आगे खड़ी हुई गाड़ी को नुकसान हो सकता है, इवन आपकी भी गाड़ी को नुकसान हो सकता है। ऐसी सिचुएशन में जब भी आप क्लच दबाएंगे तो वो गियर से फ्री हो जाएगी और गाड़ी को झटका नहीं लगेगा। तो उससे क्या फ़ायदा होने वाला है, आपका एक्सीडेंट का खतरा कम होने वाला है और गाड़ी को झटका भी नहीं लगेगा। अब आ जाते हैं दूसरे पॉइंट पे। दूसरा पॉइंट है बैटरी का। जब भी हम सेल्फ मारते हैं हमारी बैटरी लोड लेती है। अब ऐसी सिचुएशन में हमारा सेल्फ जो होता है वो अगर हमारा गियर एंगेज है यानी कि गियर लगा हुआ है और हम विदाउट क्लच इसको सेल्फ मार रहे हैं तो ऐसी सिचुएशन में जो हमारी पावर है बैटरी की वो डिवाइड हो जाती है हमारे गियर बॉक्स पे भी और हमारे बाकी इक्विपमेंट पे भी, क्योंकि उस टाइम हम सेल्फ मार रहे होते हैं। तो जब हम क्लच दबा के सेल्फ मारते हैं तो ऐसी सिचुएशन में हमारा जो पावर है सिर्फ डिस्ट्रीब्यूट होती है हमारे क्लच को, जो बैटरी से आ रही होती है पावर। तो ऐसी सिचुएशन में आपकी बैटरी को नुकसान नहीं होगा और बैटरी की लाइफ बढ़ जाती है। तो उस सिचुएशन में आपकी गाड़ी को बैटरी की वजह से भी नुकसान नहीं होने वाला है और बैटरी की लाइफ बढ़ जाएगी। अब आ जाते हैं तीसरे पॉइंट पे। तीसरे पॉइंट पे ये है कि जैसी चीज़ें अगर आप क्लच दबाते हैं तो उस टाइम पे जब आप सेल्फ मारते हैं या आप बोलते हैं उसको पावर स्टार्ट बटन या कुछ भी आप बोलते हैं, जब आप सेल्फ मारते हैं गाड़ी में तो उस सिचुएशन में जो हमारी बैटरी से बाकी चीज़ें भी जुड़ी रहती हैं वो भी फ्री हो जाती है, इवन चाहे आपका गियर बॉक्स हो या कुछ भी हो। तो उस सिचुएशन में हमारा ये भी फ़ायदा है कि हमें हमारे और इक्विपमेंट्स गाड़ी के ख़राब नहीं होने वाले हैं और सिर्फ हमारी जो बैटरी से पावर जाएगी सिर्फ सेल्फ को जाएगी, तो प्रॉपर पावर सेल्फ को मिलेगी और ऐसी सिचुएशन में हमें बेनिफिट होने वाला है, तो हमारा गियर बॉक्स में भी कुछ प्रॉब्लम नहीं आने वाली। तो गाइस ऐसे आपने देख लिया कि हमारे गाड़ियों में हमें क्लच दबाना क्यों नेसेसरी हो जाता है जब भी हम सेल्फ मारते हैं। यहाँ पर मैं एक टिप देना चाहूँगा, अगर आपकी पुरानी गाड़ी है, जो पुरानी गाड़ियाँ होती थी उसमें सेल्फ मारते वक्त क्लच को दबाना कंपलसरी नहीं होता था, लेकिन नई गाड़ियों में सेल्फ को मारना दबाना कंपलसरी हो जाता है जब हम सेल्फ मारते हैं, यानी क्लच को दबाना कंपलसरी हो जाता है। तो ऐसी सिचुएशन में क्या होता है, गाड़ी झटका नहीं लेती और कहीं आपकी टाइट पार्किंग स्पेस में गाड़ी खड़ी हो तो आगे गाड़ी आने वाली गाड़ी को नुकसान नहीं होगा, क्योंकि आपको पता नहीं होगा कि मेरा गियर लगा हुआ है या नहीं लगा हुआ है। तो इसमें प्लस पॉइंट ये है कि मैं ये बताना चाह रहा हूँ आपको कि जब भी आपकी चाहे वो पुरानी गाड़ी हो, नई गाड़ी में तो ऑब्वियसली आपको क्लच मार के ही गाड़ी स्टार्ट करनी पड़ेगी, लेकिन आपके पास पुरानी गाड़ी है तो ध्यान रखिए क्लच मार के ही अपनी गाड़ी स्टार्ट करें, उससे आपकी गाड़ी में भी सेफ्टी है और आपकी बैटरी भी की लाइफ भी बढ़ने वाली है। चाहे वो आपकी पुरानी गाड़ी हो चाहे नई गाड़ी हो, आप हमेशा अपनी आदत में डालें कि जब भी गाड़ी को सेल्फ मारें हमेशा क्लच दबा के ही मारें। तो होप सो गाइस Video समझ में आ गई होगी। बहुत लोगों की क्वेरी थी कि हम लोग क्लच क्यों दबाते हैं जब भी गाड़ी स्टार्ट करते हैं, तो गाइस समझ में आ गई होगी Video को। Video को शेयर करें और भी दोस्तों के साथ शेयर करें, लाइक करें और कमेंट्स करें और बताएं कि आपको ये Video कैसी लगी। साथ ही साथ चैनल को सब्सक्राइब कर लें अगर आप नए हैं तो। Thank you so much guys, मिलते हैं ऐसी कुछ इन्फॉर्मेटिव नेक्स्ट Video में।